आज हम अपना टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं major physiographic divisions of India. ये टॉपिक हमारा class nine chapter number two physical features of India का है, ठीक है। इसमें हम जो टॉपिक डिस्कस कर चुके हैं अभी तक वो हमने करा है आपका हिमालयन माउंटेन्स, और सेकंड वाला किया है the northern plains, third one is the peninsular plateau. ये तीनों टॉपिक्स हम डिस्कस कर चुके हैं, इसकी वीडियोस मैं अपलोड कर चुका हूँ, आप आई बटन पे क्लिक करके इस वीडियोस को देख सकते हैं। अब आज जो हमारा टॉपिक स्टार्ट होगा वो होगा आपका इंडियन डेजर्ट। आज हम जो टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं that is desert landforms. हम बात करेंगे जैसे ही डेजर्ट का नाम आता है सबको एक ही नाम ध्यान आता है, दैट इज राजस्थान, ठीक। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं अपना द इंडियन डेजर्ट. चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक, ये आपको दिख रही होगी एक डेजर्ट की इमेज। इसमें ना, इसमें अगर हम यहीं पे देखें, जो हम आगे समझेंगे उसे थोड़ा सा यहीं पे समझ लेते हैं कि जैसे ये अगर आपको दिखते हैं, ये इस तरह का लैंडफॉर्म जो दिखता है आपको उठा हुआ, ये लैंडफॉर्म्स आपका बेसिकली क्या है, इन्हें बोलते हैं हम सैंड ड्यून्स। इन्हें हम क्या बोलते हैं, सैंड ड्यून्स। ये हमें याद रखना है कि रेत के पहाड़ को बोलते हैं हम सैंड ड्यून्स, मतलब रेत के ये रेतीले पहाड़ हैं। आप देख रहे हो ना, इस टाइप का स्ट्रक्चर है, ये देखो ऐसे। तो फोर्थ वन बहुत इंटरेस्टिंग है ये, इस वीडियो को आगे तक देखिए, आपको मजा आएगा। डेजर्ट लैंडफॉर्म्स के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता पड़ेंगी, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं। देखो इंडियन डेजर्ट की अगर हम बात करेंगे तो ये हमारे कहाँ पाए जाते हैं, अरावली हिल्स के नॉर्थ वेस्ट जगह पे, अरावली हिल्स के नॉर्थ वेस्ट पे। अब अगर हम इसको देखें तो ये है आपकी अरावली, ये अरावली दिख रही है, और अरावली के नॉर्थ वेस्ट में आपको क्या दिख रहा है, थार डेजर्ट, और ये रहा आपका पाकिस्तान, ठीक। तो ये पूरा, ये जो लैंडफॉर्म है ये पूरा इस टाइप से, ये आपका पूरा क्या है, थार डेजर्ट है अपना, ठीक है। एक क्वेश्चन और है, मैं आपको बता देता हूं कि हमेशा हमेशा किसी भी कॉन्टिनेंट के किसी भी कंट्री में 99% डेजर्ट वेस्टर्न साइड में ही लाई करते हैं, ठीक है। इसका आंसर मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियोस में अपलोड करेंगे, उसमें बताएंगे क्यों डेजर्ट हमारे वेस्टर्न मार्जिन्स पे ही लाई करते हैं, ठीक है। तो देखा हमने यहाँ पे, हमें देखना है बस कि अरावली के किधर है, ये नॉर्थ वेस्ट में है। समझ में आ गया ये कि अरावली के नॉर्थ वेस्ट में लाई करता है थार डेजर्ट। अब देखो, this region receives low rainfall. हम सबको ही पता है कि डेजर्ट है, रेगिस्तान है, सूखा है, बंजर है, हम लोग यही बोलते हैं जहाँ बारिश बहुत कम होती है, बिलो 150 mm पर ईयर, बहुत कम बारिश होती है, बहुत ही हार्श क्लाइमेट होता है, वेजिटेशन कवर वहाँ इतना अच्छा नहीं होता डेजर्ट में जैसा हम लोग देखते हैं, इतनी अच्छी हमें वेजिटेशन नहीं मिलती वहाँ। इवन देन वहाँ पे आपको कैक्टस के पौधे ज़्यादातर मिलेंगे, सूखी झाड़ियाँ मिलेंगी, ये सब चीज़ें आपको मिलती हैं। लेकिन अगर आप सोचो कि आपको ये फसलें मिल जाएं गेहूं की, चावल की, तो वो सब चीज़ें यहाँ पे पॉसिबल नहीं होती हैं। इसी वजह से इस रीजन को बोलते हैं मरुस्थल। क्या बोलते हैं इसे? मरुस्थली। ठीक है, the northern portion of the desert is sloping towards Sindh, Pakistan की तरफ है थोड़ा, और southern part towards Rann of Kutch. ये हमें याद रखना है कि नदर्न पोर्शन डेजर्ट का सिंध की तरफ है और सदर्न पोर्शन इसका रन ऑफ कच्छ की तरफ है। इतना हमें याद रहेगा। बेसिकली ये जो है ना डेजर्ट फॉर्मेशंस, ये हमारा फोर्थ फीचर है Physical Features of India का। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि डेजर्ट में और हम क्या पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए। अब भैया ये एक नाम आ रहा है, ये एक नाम हम देख रहे हैं जो हमें दिखाई दे रहा है, दैट इज आपका मशरूम रॉक। मशरूम रॉक ये हमारे बेसिकली जैसे सैंड ड्यून्स मैंने आपको दिखाए थे ना, ड्यून्स मतलब रेत के पहाड़, सबसे पहली स्लाइड में हमने देखा था ये, आप देखो तो हमने ये देखा था, ये रहे आपके सैंड ड्यून्स, ये आपको दिख रहे हैं ना रेत के पहाड़ हैं इस टाइप से, ये सैंड ड्यून्स हैं आपके। ठीक है, और देखो मशरूम रॉक क्या होती है, मशरूम रॉक का कंसेप्ट क्या है, ये मशरूम जैसी क्यों है, ऐसा क्या है भाई जो इसे हम मशरूम रॉक बोलते हैं। ठीक है, तो उसके लिए हमें देखना है, तो ये देखते हैं एक बार, चलिए मशरूम रॉक की तरफ चलते हैं। ये है मशरूम रॉक। ऐसा क्या हुआ भैया, ये पहाड़ ऐसा क्यों हो गया और ये नीचे की तरफ क्यों गायब हो गया? इसके पीछे बहुत लंबी कहानी है। कहानी क्या है कि ये पूरी जो रॉक है ना, ये रॉक नीचे से सॉफ्ट रॉक की बनी हुई थी और ऊपर से ये हार्ड रॉक की बनी हुई थी। जब इधर साइड से विंड्स आती हैं ऐसे करके, या फिर इधर से आती, कहीं से भी विंड्स आती हैं, तो इस पोर्शन को विंड्स ख़त्म करती हैं, इरोड करती हैं, ये सॉफ्ट रॉक है तो इसको विंड ख़त्म कर देती हैं, लेकिन ऊपर जो हार्ड रॉक है इसको विंड ख़त्म नहीं कर पाती। तो ये क्या होता है, एक तरीके से ये मशरूम की शेप का बन जाता है। आप समझे मेरी बात, ये ऊपर है हार्ड रॉक, नीचे है सॉफ्ट रॉक, ये ऊपर है हार्ड रॉक, नीचे अभी क्या है सॉफ्ट रॉक। अब जब विंड इधर से आई ऐसे करके, ठीक है, और जब विंड यहाँ से आई तो इन्होंने सॉफ्ट रॉक को तो इरोड कर दिया, विंड ऊपर भी चल रही है, ऐसा नहीं ऊपर नहीं चल रही, यहाँ भी चल रही है, पर इसको इरोड नहीं कर पाएगी, लेकिन इस वाले पोर्शन को विंड इरोड कर देगी। ये जो आपका नीचे वाला पोर्शन है ना, जिस पे ये मशरूम रॉक टिकी हुई है, इस वाले पोर्शन को विंड इरोड कर देती है, इस वजह से ये जगह खाली हो जाती है आपकी। तो ये मशरूम के आकार का देखने लगता है हमें, इसीलिए इसे मशरूम रॉक बोलते हैं। ये बेसिकली डेजर्ट लैंड फॉर्म्स के फीचर्स हैं, जस्ट फॉर एग्जांपल आपको बताए जा रहे हैं कि इस टाइप से ये आपकी मशरूम रॉक बनती है। ओएसिस होते हैं, आपने देखा होगा रेगिस्तान में आपको कहीं कहीं पानी मिलता है, दैट इज ओएसिस। लेक्स होते हैं रेगिस्तानों के अंदर, पानी होता है, that is oasis. Most of the rivers in the region are non perennial, मतलब यहाँ क्या होता है, नदियाँ नॉन पेरिनियल है। पेरिनियल कौन सी होती हैं, जो पूरे साल फ्लो करती हैं, लेकिन नॉन पेरिनियल क्या होती हैं, जो पूरे साल फ्लो नहीं करती हैं। अब भाई यहाँ की एक नदी है बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको हमेशा पढ़ते आ रहे हैं, the Luni river. One mark question है for NTSE। The Luni river flow in the southern part of the desert.
लूनी रिवर हमारी फ्लो करती है और लूनी रिवर फ्लो करने के बाद ना रन ऑफ कच्छ में जाती है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि लूनी रिवर अगर फ्लो कर रही है आपकी तो वो अरेबियन सी में ना जाके वो रन ऑफ कच्छ में मिलती है और वहाँ पे वो गायब हो जाती है। मार्शी एरियाज दलदलों में मिलके वो लूनी, लूनी रिवर गायब हो जाती है, ये हमें याद रखना है, ठीक है। Undulating sand plains covered with sand dunes, वही ऊबड़ खाबड़ टोपोग्राफी जिसे हमने अभी दिखाया था, अनड्यूलेटिंग, एक एक अलग अलग तरीके के हमारे सैंड ड्यून्स मतलब रेत के पहाड़। समझ में आ रहा है, ये इंटरेस्टिंग है बहुत ये। नेक्स्ट बरकन्स, ये क्या नई चीज है, व्हाट इज बरकन्स? ये हमें पढ़ना है कि बरकन्स क्या होते हैं। Basically crescent shape sand dunes found in the Thar desert. Crescent shape क्या होता है, ये देखिए, this is crescent shape sand dune, दिख रहा है ना, ये होता है आपका, इसे बोलते हैं हम बरकन्स। इसके और भी क्लासिफिकेशन है, मीज़ा है, बटल है, अर्ग है, रग है। This is not in ninth class, इसे इतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, बस ये समझना है क्रिसेंट शेप सैंड ड्यून ये रहा चाँद की शेप में दिख रहा है ना, क्योंकि विंड यहाँ से आती है, इसको इरोड करती है और इरोड करती है, तो ऊपर डस्ट पार्टिकल्स क्या होते हैं, इकट्ठे होते रहते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, क्रिसेंट शेप सैंड ड्यून। और इसको वन वर्ड में क्या बोलेंगे हम, ये हमें याद रखना है, दैट इज बरकन्स। ये नहीं भूलना है, बरकन्स का ये वन मार्क क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी NTSE में कि बरकन्स क्या होते हैं। These are crescent shape sand dunes found in the Thar desert, not in the Thar desert because we study India, so Thar desert बनना ये आपको हर जगह मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। मशरूम रॉक मैं आपको बता चुका हूँ, जस्ट उसकी थ्योरी है कि ये पेडेस्टल भी इसे बोला जाता है, नेचुरली अकरिंग रॉक है जिसकी शेप मशरूम की तरह होती है, और मैंने बताया था ये इरोजन और वेदरिंग की वजह से ऐसा होता है। बताया था ना कि पहले हमारे ऊपर देखो, अगर मैंने यहाँ बताया था आपको, ये रही ऊपर हार्ड रॉक, नीचे रही सॉफ्ट रॉक। विंड आपकी इधर से आ रही है, यहाँ भी चल रही है विंड, पर विंड इसे इरोड नहीं कर पाती, या यहाँ वाली पूरी जगह को विंड खाली कर देती है, तो ये स्टैंड बन जाता है। थोड़ी देर में ये भी खाली हो जाएगा, ये भी खाली हो जाएगा, फिर ये नीचे गिर जाएगा। तो ये स्थिति होती है, इसको बोलते हैं मशरूम रॉक। ये हमें याद रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है mushroom rock, desert landform का फीचर। अगर मशरूम रॉक के लिए कोई नोट आए लिखने के लिए तो आप ये लिख सकते हो, It is also called as pedestal, is a naturally occurring rock whose shape resembles as mushroom. The rocks are deformed in number of different ways by erosion and weathering. मैंने पहले ही बताया था वेजिटेशन में आपको ग्रासेस मिलेंगी, स्क्रब्स मिलेंगे, वीड्स मिलेंगी और सम टाइम कैक्टस मिलेंगे। कैक्टस तो मैंने लिखा ही नहीं जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो कैक्टस भी मिलते हैं। Millets are grown in deserts.
आप अगर राजस्थान की बात करो तो यहाँ राजस्थान हमारा बाजरा का लीडिंग प्रोड्यूसर है, ठीक है। तो मिलेट्स हमारे सबसे ज़्यादा डेजर्ट में पाए जाते हैं, जो ये बहुत कम उसकी ज़रूरत होती है पानी की। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फॉर ऑल ऑफ यू कि हमें बताना है कि अगर ड्राइएस्ट डेजर्ट है कोई वर्ल्ड में तो वो कौन सा है? That is Atacama desert, located in South America. Again important, Atacama desert is located in South America. ये हमें कुछ ऐसे डेजर्ट्स होते हैं ना जो हमें याद रखने होते हैं। ये अगर आप याद रखोगे तो अच्छा रहेगा, आप एक कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये चीज़ अच्छी है कि एटाकामा डेजर्ट कहाँ पे है भाई, साउथ अमेरिका में है। तो अगर इस तरीके से याद रहेगा तो बहुत अच्छा रहेगा। ऐसे तो नहीं पूछते आपसे, लेकिन NTSE में पूछा जाएगा। एटाकामा डेजर्ट कहाँ है? South America. आपसे कोई पूछे पेंटागोनिया डेजर्ट कहाँ पे है, that is in Africa. Kalahari, sorry Patagonia in South America, Atacama in South America and, uh, Kalahari in South Africa, Sahara in South Africa. ठीक है, मैच कराने को कभी-कभी NTSE में आ जाते हैं। अब देखो, जैसे जैसे हम नदर्न प्लेन्स में वेस्ट वर्ल्ड गए, नदर्न प्लेन्स हमने देखे थे, नदर्न प्लेन्स के वेस्ट में जब हम गए तो हमने देखा ट्रीज खत्म होते जा रहे हैं और क्लाइमेट गर्म होता जा रहा है। इसी रॉकी टीरेन को हम बोलते हैं थार डेजर्ट। जैसे जैसे हम वेस्ट की तरफ जाते हैं ना, तो अपनी चीज़ें जो होती हैं, अपने लैंड फॉर्म्स होते हैं, पेड़ वगैरह होते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं और क्या दिखता है हमें? सिर्फ डेजर्ट, सूखी ज़मीन। ठीक, आई होप आपको डेजर्ट समझ में आया होगा अच्छे से। अब हम चलते हैं अपने फिफ्थ फिजिकल फीचर की तरफ, जो है आपका द कोस्टल प्लेन्स। अभी तक हमने देखे थे, अब हमारे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अपने जो है चार फीचर्स कंप्लीट हो गए। तीन फीचर्स की ये वीडियोस मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूँ, हिमालयन की, नदर्न प्लेन्स की, पेनिनसुलर की। आज हमने अभी इंडियन डेजर्ट भी पढ़ लिया है। अब हम फिफ्थ पॉइंट अपना पढ़ेंगे, that is the coastal plains. Coastal plains पढ़ने के लिए चलिए हम वीडियो को आगे ले चलते हैं। देखिए, अब पहला ही क्वेश्चन है इसमें कि total length of the coast line कितनी है। अगर हमसे कोई पूछे कि कोस्ट लाइन की लेंथ क्या है, तो that is answer is 7516.6 kilometres. हम सबको पता होना चाहिए ये। और इसी में अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप की कोस्ट लाइन की लेंथ जुड़ी हुई है। ठीक है, ये कितने स्टेट्स को टच करता है ये भी पता होना चाहिए। 13 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज को टच करता है। ठीक है, कोस्ट लाइन मैंने बहुत आराम से बनाया है जिससे कि आपको दिक्कत ना हो, एक एक पॉइंट क्लियर आराम से होता चला जाएगा। दो पार्ट में डिवाइडेड है, west coastal plain, east coastal plain. Largest coast line Gujarat की है, that is 1600 kilometres, again important. और सबसे स्मॉलेस्ट कोस्ट लाइन गोवा की है, दैट इज 160 किलोमीटर्स। गुजरात की याद है तो एक जीरो हटा दो, दैट इज गोवा की कोस्ट लाइन। तो कोस्टल प्लेन्स में हम सबसे पहले देख रहे हैं, ये अच्छा टॉपिक है, इसको बहुत अच्छे समझेंगे, वेस्ट कोस्टल प्लेन और ईस्ट कोस्टल प्लेन। ठीक है, आपको ये दिखाई दे रहा है ये, ठीक है, ये जो एरिया है आपका, ये हमारा है कोस्टल प्लेन। ये आपको दिख रहा है ना, ये पूरा जो समुद्र से लगा हुआ एरिया है पूरा, ठीक है, इसे हम बोलते हैं क्या, कोस्टल प्लेन। ये हमें याद रखना है, अभी हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत आसानी से याद हो जाएगा आपको, ठीक है। अब देखो आगे चलते हैं और देखते हैं। अब देखो फिर वही वाली बात आ गई, stretch of narrow coastal strips at the margin of peninsular plateau. एक नैरो कोस्टल स्ट्रिप हमने यूज करी है, एक ये जो हम कह सकते हैं ना, ये इस टाइप से जो मार्जिन दिख रहा था आपको, ये नैरो कोस्टल स्ट्रिप है, ठीक है। एक बहुत पेनिनसुलर प्लेट्यू है, पेनिनसुलर प्लेट्यू के जो इधर से ये पट्टी सी आ रही है, दैट इज आपका क्या है, ये कोस्टल प्लेन्स, ठीक है। अब देखो ये स्ट्रिप्स हमें पता है अरेबियन सी की तरफ है। अगर आप इधर देखोगे ये हमारा इंडिया है, ये इधर अरेबियन सी है, इधर बे ऑफ बंगाल है, तो ये आपके वेस्ट कोस्टल प्लेन हो गए, ये आपके ईस्ट कोस्टल प्लेन हो गए, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया। अब देखो ये क्वेश्चन आता है कि वेस्ट कोस्टल प्लेन नैरोअर क्यों है और ईस्ट कोस्टल प्लेन ब्रॉडर क्यों है, इस लाइन का मतलब क्या है। बाकी तो आपने रट लिया, लेकिन वेस्ट कोस्टल प्लेन नैरोअर क्यों है। देखो अगर आप ये आप देखोगे ना, मैं आपको बना के दिखाता हूँ, ये है वेस्ट कोस्टल प्लेन। देखो सडनली ना ये देखो बॉर्डर से भी चिपक रहे हैं आपके, देख रहे हो समुद्र से बिल्कुल टच हो रहा है। अगर आप ये वाला पॉइंट देखोगे ना तो इस समुद्र से भी टच होता है, तो इसीलिए देखो इसमें गैपिंग बहुत कम है। जो समुद्र का तट है और ये जो प्लेन्स है ना, इसमें गैपिंग बहुत कम है। और यहीं पे आप अगर ईस्ट कोस्टल प्लेन देखेंगे वो ऐसे आते हैं। अब आप यहाँ पे देखो कि इसमें गैपिंग कितनी ज़्यादा है, इसीलिए बोलते हैं कि ये जो है ब्रॉडर है और ये आप क्या है नैरोअर है, क्योंकि देखो बिल्कुल चिपका सा है ये, मतलब इवन देन ये मैंने यहाँ लिखा भी है कि इसलिए बोलते हो कि ये नैरोअर है, ये समुद्र तक पहुँचते हैं, बट ये ब्रॉडर है। मैं फिर आपको बना के दिखा देता हूँ एक बार, आप देख लो, अच्छे समझ में आ जाएगा तो अच्छी बात है। ये हमारा इंडिया है, ये अगर मैंने यहाँ पे बनाया, ये रहे वेस्ट कोस्टल प्लेन, देखो बिल्कुल समुद्र से टच कर रहे हैं, कर रहे हैं ना। अब यही अगर हम ईस्टर्न कोस्टल प्लेन देखेंगे तो वो ऐसे आते हैं कुछ। अब देखो तुम्हें खुद पता चल जाएगा आपको कि यहाँ पे बिल्कुल स्पेस नहीं है, है ना, और यहाँ पे देखो स्पेस ही स्पेस है। इसीलिए हम बोलते हैं कि वेस्ट कोस्टल प्लेन आप क्या है, नैरोअर है। देखो छोटे से, बिल्कुल सम, कोई स्पेस नहीं है बाउंड्री से और प्लेन्स के बीच में, बिल्कुल समुद्र को टच कर रहे हैं, लेकिन यहाँ बहुत स्पेस है, ठीक है। तो इसे हम बोलते हैं क्या, ईस्ट कोस्टल प्लेन, और ये है वेस्ट कोस्टल प्लेन। यहाँ तक क्लियर हुआ आपको ये, ठीक है, अब देखो in east coastal plain there are well developed deltas. अब आपको ये पता ही है कि अपनी जो महानदी है, गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है, ये सब किधर की तरफ जाती हैं? ये सब जाती हैं आपकी कहाँ? ईस्टर्न कोस्टल प्लेन की तरफ, वेल डेवलप्ड डेल्टास बनाती है। जैसे कि अगर हम यहाँ देखें ना ये, तो ये महानदी है, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये सब किधर जा रही हैं? सारी ईस्टर्न कोस्टल प्लेन की तरफ जा रही हैं। ठीक है, और वेस्टर्न कोस्टल प्लेन में हमारी जो नदियाँ जाती हैं, मेन नदी कौन सी है? नर्मदा एंड तापी। ये एस्चुरीज बनाती हैं। एस्चुरीज का मतलब क्या होता है? बेसिकली ये आपकी रिवर फ्लो कर रही है, ठीक है, ये सी है, जैसे सी, यहाँ पे भी रिवर फ्लो कर रही है, तो ये जो मीटिंग पॉइंट होता है ये, इसे बोलते हैं हम एस्चुरी, जहाँ पे ब्रैकिश वाटर फॉर्म होता है। ठीक है, दिस इज एस्चुरी। तो ये हमारी जो वेस्टर्न कोस्टल प्लेन की नदियाँ ये एस्चुरी बनाती हैं। ईस्टर्न कोस्टल प्लेन की नदियाँ क्या बनाती हैं? डेल्टा बनाती हैं। ये याद रखना है, ठीक है। मैंने कोई ऐसा बाइफर्केट नहीं किया, अच्छे समझाया है। वेस्टर्न कोस्टल प्लेन नैरोअर होते हैं, ये आपको समझ में आ गया होगा क्यों होते हैं। ईस्टर्न कोस्टल प्लेन ब्रॉडर होते हैं, समझ में आ गया क्यों होते हैं। ईस्टर्न कोस्टल प्लेन में नदियाँ डेल्टा बनाती हैं। हमने देखा कि कैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी ये सब डेल्टा बनाती हैं। लेकिन अगर आप देखोगे वेस्टर्न कोस्टल प्लेन की नदियाँ ये आ रही हैं, ये, ये है आपकी महानदी, ओ सॉरी नर्मदा एंड तापी, ये यहाँ पे क्या बनाती हैं? ये एस्चुरीज बनाती हैं। ठीक है, आई होप ये आपको क्लियर हुआ होगा। ठीक, अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं और एक क्वेश्चन आ जाता है बहुत अजीब सा, जिसे हम थोड़ा सा डिटेल में भी पढ़ेंगे कि वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया में ज़्यादा पोर्ट क्यों है as compare to eastern coast. इसको याद रखना है कि वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया पे पोर्ट ज़्यादा है as compare to eastern coast, ऐसा क्यों है? और वेस्ट कोस्ट हमने आंसर लिखा है west coast is submerged coast, east coast is emergent coast. इसका क्या मतलब है? ऐसा क्यों बोला गया कि वेस्ट कोस्ट सबमर्ज कोस्ट है और eastern coast is emergent coast? इसको समझना है अच्छे से, ठीक है। इसको समझने के लिए हम एक डायग्राम देखते हैं। इसमें हमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बस इतना समझना है। जैसे हमने अभी देखा था कि ईस्टर्न कोस्टल प्लेन्स में बहुत सारी नदियां आ रही हैं, महानदी है, गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है, बहुत सारी नदियां आ रही हैं आपकी, ठीक है। ये यहाँ आके मिलती हैं। तो यहाँ पे ये क्या करती हैं नदियाँ, यहाँ पे ये अपना सेडिमेंट डिपॉजिट करती हैं, ठीक है, अपना सेडिमेंट यहाँ पे डिपॉजिट करती हैं। अब जब यहाँ पे सेडिमेंट डिपॉजिट हो जाएगा, अब जब यहाँ पे सेडिमेंट डिपॉजिट हो जाएगा तो आप देखो कि वाटर यहाँ पे बहुत कम बचा, पानी अगर देखो ये सेडिमेंट यहाँ पे डिपॉजिट हो गया और होता गया होता गया, तो यहाँ पे तो सेडिमेंट ही सेडिमेंट हो गया, पानी की तो व्यवस्था नहीं बनी, बहुत कम पानी रह जाएगा। और जो बहुत बड़े-बड़े कार्गो होते हैं, जो बहुत बड़े-बड़े कार्गो होते हैं वो यहाँ नहीं आ पाएंगे।
ठीक, तो ये दिक्कत होती है ईस्टर्न को, ऐसा नहीं कि नहीं आएँगे, आएँगे, लेकिन यहाँ पे कम पोर्ट होते हैं इसी वजह से, क्योंकि यहाँ नदियाँ सेडिमेंट ज़्यादा जमा करती हैं अपना, और ये क्या होता है ऊपर की तरफ चला जाता है, इसीलिए हम इसे कौन सा बोलते हैं, इसीलिए हम इसे बोलते हैं आपका इमरजेंट कोस्ट। इमरजेंट क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये ऊपर की तरफ चला जाता है। ठीक है, समझ में आया ये आपको, यहाँ तक क्लियर हो गया, कोई डाउट समझ में आ गया ना ईस्टर्न कोस्टल। अब वेस्टर्न कोस्टल प्लेन पे ऐसा कुछ भी नहीं है, वहाँ ये जगह आपको प्रॉपर मिलती है। वहाँ अगर आप देखोगे तो ये आपको जगह पूरी प्रॉपर मिलेगी, ये पुराना रब नहीं हो रहा है, ठीक है, तो ये आपको पूरा यहाँ मिलेगा, यहाँ कोई नदियाँ सेडिमेंट डिपॉजिट नहीं करती वेस्ट में, इस वजह से यहाँ पे हमारा ये होता है सबमर्ज्ड कोस्ट। ठीक है, बात समझ में आई। अब मैंने यहाँ बोला ना कि continental shelf extend up to 500 kilometre, ये वाली जो जगह थी ना ये और बढ़ जाती है, ये वाली जगह और बढ़ जाती कब? ईस्टर्न कोस्टल प्लेन के टाइम पे। क्यों? क्योंकि वहाँ पे महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी अपना सेडिमेंट जमा कर रही हैं, तो ये और ऊपर बढ़ जाती। इस वजह से यहाँ पे जो हमारी शिप है, यहाँ पे शिप्स नहीं आ पाती हैं, आती हैं कम आती हैं। लेकिन अगर वेस्टर्न कोस्टल प्लेन की बात करें तो वहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है, वहाँ पे तो ये, ये जो येलो वाला है ये रब नहीं हो रहा, वहाँ पे नॉर्मल कंडीशन रहती है, क्योंकि वहाँ पे कोई सेडिमेंट नहीं है, वहाँ पे कोई भी चीज़ नहीं है, कम सेडिमेंट है, इसलिए फ़र्क नहीं पड़ता वहाँ पे। इसीलिए हमारे वेस्टर्न कोस्टल प्लेन को सबमर्ज बोलते हैं, क्योंकि वहाँ पे सी जी डीपर है इन दी वेस्ट कोस्ट। आखिरी बात समझ में, the continental shelf extend up to 500 kilometre into the sea which make it difficult for the development of good ports and harbour. कहाँ पे? ईस्टर्न कोस्टल प्लेन पे। क्यों? क्योंकि वहाँ पे नदियाँ ज़्यादा पानी डिपॉजिट करती हैं, सॉरी ज़्यादा सेडिमेंट डिपॉजिट करती हैं। क्वेश्चन समझ में आया, why does the west coast of India have more port than eastern coast? West coast को हम क्या बोलते हैं? सबमर्ज्ड कोस्ट। ईस्टर्न कोस्ट को क्या बोलते हैं? Emergent coast. इमर्ज मतलब क्या कि जैसे अगर ये आपका कॉन्टिनेंटल शेल्फ है तो ये देखो ये ऊपर की तरफ आ गया, दैट इज इमरजेंट। ठीक, समझ में आया, यहाँ तक क्लियर हुआ। ये थोड़ा अच्छा कंसेप्ट था इसमें समझने वाला। अब फिर रट्टाफिकेशन है, important coastal plain along eastern and western coast of India. तो ये वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स के एग्जाम्पल हैं। अगर हम ओखा से मुंबई की तरफ चलते हैं, ओखा गुजरात में है, ओखा से मुंबई की तरफ चलेंगे तो आएगा सौराष्ट्र कोस्ट, सौराष्ट्र है, आर आएगा बीच में, ठीक है। यहाँ क्या आएगा? ये आएगा सौराष्ट्र कोस्ट, ओखा से मुंबई। अगर मुंबई से मैंगलोर चलेंगे तो कोंकण कोस्ट आएगा, जिधर गोवा है, ठीक है। मैंगलोर से फिर ट्यूटीकोरिन की तरफ चलेंगे तो आएगा आपका मालाबार कोस्ट। इस तरीके से हमें याद रखना है कि हमारे वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स में कौन-कौन से डिवीजन है, ठीक है, समझ में आ गया।
ओखा से मुंबई सौराष्ट्र कोस्ट, मुंबई से मैंगलोर कोंकण कोस्ट और मैंगलोर से ट्यूटीकोरिन मालाबार कोस्ट। इस मालाबार कोस्ट के किनारे आपका केरला है। ठीक है, क्लियर हुआ ये। अब देखो ईस्टर्न कोस्टल प्लेन, अब हम ट्यूटीकोरिन से आगे की तरफ चलें। देखो ओखा से मुंबई, मुंबई देखो ये पूरा ऐसे बना रखा है मैंने, फिर मुंबई से मैंगलोर, फिर मैंगलोर से ट्यूटीकोरिन, फिर ट्यूटीकोरिन से वाइजैग विशाखापट्टनम, वो है कोरोमंडल कोस्ट। फिर विजाग से पारादीप, ये है उत्कल कोस्ट। और पारादीप से कोस्ट लाइन जहाँ पे एंड होती है वो है आपका बंग कोस्ट। आपको अलग अलग नाम से ये बुक्स में मिल सकते हैं, ठीक है। ये हमें एज इट इज़ याद करने हैं। और मालाबार कोस्ट की एक कहानी है कि मालाबार कोस्ट में बैक वाटर्स हैं। बैक वाटर्स मतलब ठहरा हुआ पानी एक तरीके से, मालाबार कोस्ट में बैक वाटर है, ठीक है। और इसी कोस्ट में, एक minute, Malabar coast is back water which are use of fishing, inland navigation and also use in the tourist के लिए। और यहाँ पे एक सबसे पुराना इवेंट होता है, जिसे हम बोलते हैं वल्लम कल्ली। वल्लम कल्ली एक नेहरू बोट ट्रॉफी रेस होती है जो वहाँ पे कराई जाती है। अब एक क्वेश्चन और आता है, कभी-कभी क्वेश्चन लेक्स में आएगा कि लॉन्गेस्ट लेक कौन सा है भारत में, लॉन्गेस्ट लेक कौन सा है भारत में, तो हमें याद रखना है ये केरला में ही है जहाँ पे ये आपकी नेहरू बोट ट्रॉफी रेस होती है। वल्लम कल्ली उस जगह का नाम है वेम्बनाड। ठीक है, क्लियर हुआ। वल्लम कल्ली जो आपकी रेस है वो यहीं पे होती है वेम्बनाड में। अब हम नेक्स्ट लेक्चर्स अपलोड करेंगे ड्रेनेज के, तो उसमें आपको ये मैं जरूर बताऊंगा कि वेम्बनाड कहाँ पे है और वल्लम कल्ली कौन सी रेस होती है। अभी हमें इतना समझना है कि वल्लम कल्ली जो है आपकी मालाबार कोस्ट पे होती है, इससे क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और हमें दिखाई दे रहा है अपना सबसे favourite destination island groups, that is Andaman and Lakshadweep. मैंने बहुत आराम से बनाया इस स्लाइड को भी, जिससे कि और आसानी समझ में आएगा। अंडमान निकोबार के आगे पोर्ट ब्लेयर इसलिए लिखा है क्योंकि इसकी कैपिटल है, लक्षद्वीप की कैपिटल है कावारती। ये हमें एज इट इज़ याद करने हैं। और देखो अगर आप मैप देख रहे हो ना, तो देखो गौर से देखना बहुत, ये रहा North Andaman, this is Middle Andaman, this is South Andaman, that is Little Andaman, this is Car Nicobar, that is Little Nicobar, and that one is, last में आप देखोगे तो आपको दिखाई देगा ग्रेट निकोबार। वो मैं अगर वो लाऊंगा मार्कर तो वो ग्रेट निकोबार आपको दिखाई नहीं देगा। तो आपने क्या देखा यहाँ पे, आपने देखा यहाँ पे सारी चीज़ें, North Andaman, Middle Andaman, South Andaman, Little Andaman. मैं फिर दिखाता हूँ, North Andaman, Middle Andaman, South Andaman, Little Andaman, Car Nicobar, और आपका ये रहा लिटिल निकोबार, और इसके नीचे है ग्रेट निकोबार। ठीक है, अब देखो इसकी बाइफर्केशन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत है कि इस अंडमान और निकोबार को सेपरेट कौन कर रहा है, that is 10 degree channel. ये हमें याद रखना है कि अंडमान और निकोबार को सेपरेट कौन कर रहा है, that is 10 degree channel. ये आपको याद रखना है, अंडमान और निकोबार को सेपरेट कर रहा है 10 डिग्री चैनल। अब देखो आगे की तरफ चलते हैं। मैंने फिर इसको अच्छे से बड़े स्लाइड में लिखा कि अंडमान निकोबार आइलैंड आपके बे ऑफ बंगाल में लोकेटेड है, लक्षद्वीप आइलैंड आपके अरेबियन सी में लोकेटेड है। याद रखना है, भूल जाते हैं सब लोग। Andaman Nicobar island Bay of Bengal में है, लक्षद्वीप अरेबियन सी में है। ये इसका लैटिट्यूड, अंडमान निकोबार आइलैंड की जब हम बात करेंगे तो लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है इसका 6 degree north to 14 degree north, longitudinal extent है 92 degree east to 94 degree east. Total number of island अगर हम बात करें तो नियर टू 265 है। अंडमान और निकोबार कंबाइन करके अगर टोटल नंबर ऑफ आइलैंड देखे जाए तो वो 265 है, ठीक है, अप्रोक्सीमेट मान सकते हैं 266 है, नियर अबाउट बुक्स में आपको 200 के आसपास मिलेंगे, ठीक है। तो लैटिट्यूडनल एक्सटेंट कितना हो गया इसका, ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट हो गया आपका ये अंडमान निकोबार का। अब हमारा देखो मैंने पहले बताया था अंडमान चार पार्ट में डिवाइडेड है, North Andaman, Middle Andaman, South Andaman, Little Andaman. North Andaman, Middle Andaman, South Andaman, Little Andaman, पहले ही बता चुका हूं मैप में, ठीक है। अब देखो सबसे पहली बात है कि डंकन पैसेज सेपरेट करता है लिटिल अंडमान को साउथ अंडमान से। देखो कहाँ पे है डंकन पैसेज, अगर हम देखें डंकन पैसेज को तो डंकन पैसेज ये रहा आपका, ये देखो सेपरेट कर रहा है किसे, ये रहा साउथ अंडमान और ये रहा लिटिल अंडमान। तो इसको सेपरेट कौन करता है, डंकन पैसेज। क्वेश्चन आता है कि साउथ अंडमान को लिटिल अंडमान से कौन सेपरेट कर रहा है, आंसर इज डंकन पैसेज। याद रखना है इस चीज को, भूलना नहीं है। अब देखो Andaman group of island is separated by 10 degree channel from the Nicobar group of island. ये मैंने फिर आपको दिखाया था, फिर दिखा देता हूं। यहां देखो ये रहा 10 डिग्री चैनल, ठीक है, ये रहा पूरा अंडमान, सॉरी, और ये रहा पूरा निकोबार, ठीक है, समझ में आ रहा है। ये रहा पूरा आपका अंडमान, देखो, ठीक है, और ये रहा नीचे पूरा निकोबार। ये थोड़ा सा वो इसकी वजह से नहीं आ पाएगा, बीच में रहा 10 डिग्री चैनल। तो 10 डिग्री चैनल सेपरेट करता है अंडमान को निकोबार से, ये हमें याद रखना है, ठीक है। अब देखो आराम से पढ़ना है इसको, कोई जल्दबाजी नहीं है। कैपिटल क्या है अंडमान निकोबार की? साउथ अंडमान, ठीक है, और sorry Port Blair, Port Blair इसकी कैपिटल है और कहाँ लोकेटेड है? साउथ अंडमान में लोकेटेड है। कुछ ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो याद नहीं रहते हैं, ठीक है। फिर आता है सैडल पीक, हाईएस्ट पीक है नॉर्थ अंडमान का। तो हाईएस्ट पीक अंडमान निकोबार में अगर कोई है तो वो सैडल पीक है इन नॉर्थ अंडमान, ठीक है, यहां तक याद रहेगा।
अब भैया आ जाते हैं निकोबार पे। निकोबार के अपने तीन ग्रुप हैं, कार निकोबार, लिटिल निकोबार और great Nicobar. Car Nicobar, little Nicobar और ग्रेट निकोबार। बैरन आइलैंड सिर्फ एक्टिव वोल्केनो है जो निकोबार आइलैंड में लोकेटेड है। क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, इतना पूछा जाता है कि कुछ कहने की नहीं कि बैरन आइलैंड कहाँ लोकेटेड है, और ये इकलौता एक्टिव वोल्केनो है भारत के अंदर। अगर हमसे कोई पूछे तो बैरन आइलैंड इकलौता वोल्केनो है भारत के अंदर, ठीक है। Is the only active volcano located in the Nicobar Islands, ठीक है। ये हमें याद रखना है कि बैरन आइलैंड का नाम नहीं भूलना है, बैरन आइलैंड, ठीक है, बहुत ज़रूरी है ये। तो निकोबार के हो गए कार निकोबार, लिटिल निकोबार और ग्रेट निकोबार। अब देखो लक्षद्वीप की बात करते हैं। अब अब किसकी बात करेंगे? लक्षद्वीप की। हमें पता है अरेबियन सी में मिलते हैं ये। ये तीन आइलैंड का ग्रुप था, इसका नाम था Amini Divi, Laccadive and Minicoy island. Again very important, Amini Divi, Laccadive and Minicoy island, ये रहे तीन। और इनको रीनेम किया गया था 1973 में, most important for NTSE. These all renamed in the year 1973 and called as Lakshadweep, ठीक है। सारे एग्जाम्स, competitive exams इस तरह क्वेश्चन आते हैं, कब इसे रीनेम किया गया था, तो आंसर इज 1973 फॉर लक्षद्वीप, ठीक है। यहाँ तक याद रहेगा ये। अब आगे चलते हैं। लक्षद्वीप का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट ये रहा, लक्षद्वीप का लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट ये रहा, ये रहा लैटिट्यूडनल एक्सटेंट, ये रहा लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट। ये हमें याद रखना है कि भाई किसका लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट और लैटिट्यूडनल एक्सटेंट कितना कितना है। लक्षद्वीप आइलैंड में लगभग नियर अबाउट 36 आइलैंड्स हैं। लक्षद्वीप में 36 आइलैंड है। इसमें हम बात करेंगे तो मेजर आइलैंड है अपना मिनिकॉय, सबसे बड़ा आइलैंड है लक्षद्वीप का। अगर आपसे कोई पूछे तो सबसे बड़ा आइलैंड यही है लक्षद्वीप का, जैसे हम क्या बोलते हैं, मिनिकॉय आइलैंड, ठीक है। Amini Divi island is the northern most island, but Minicoy is the southern most island. Again important question कि अमिनी दीव आइलैंड कहाँ पे, ये नदर्न मोस्ट है, मिनिकॉय आपका सदर्न मोस्ट है। इसमें आपको अच्छे लेवल की नॉलेज मिल रही है। अमिनी दीव आइलैंड आपका नदर्न मोस्ट है, मिनिकॉय आपका सदर्न मोस्ट आइलैंड है। And the entire island is made up of coral deposits, ठीक है। ये हमें सब चीज़ें याद रखनी है। आई होप आपका physical features of India class 9 chapter 2 complete हो गया है यहाँ पे, ठीक। आई होप वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें, जिससे कि सब लोग वीडियो को देख सकें, पढ़ सकें और आप लोग इसी तरह एंजॉय करते रहें पढ़ाई को। Okay, thank you class.